लोगों की जिंदगी की उलझनों को सुलझाने वाले bageshwar dham के पीठाधीश्वर dhirendra shastri काफ़ी लोकप्रिय बाबा माने जाते हैं। इन्हें प्रसिद्ध कथावाचक के रूप में भी देखा जाता है। लेकिन हाल ही में खबर आई है कि लोगों के उलझनों को दूर करने वाले बाबा आज खुद अपने एक बयान की वजह से मुसीबत में आ गए हैं। बयान इतना विवादित था कि महाराष्ट्र की सियासत भी गर्मा गई है। अगर आप उस बयान के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार, मैं दिव्या और आप देख रहे हैं vocal news. मशहूर कथावाचक dhirendra shastri के दिए गए बयान पर चारों तरफ गर्मा गर्मी का माहौल दिख रहा है। दरअसल इस मुद्दे की शुरुआत यहाँ से होती है कि पीठाधीश्वर dhirendra shastri के दरबार में एक भक्त यह पूछता है कि हमारे देश में बहुत से लोग साईं भक्त हैं, लेकिन सनातन धर्म साईं की पूजा को उतना महत्व नहीं देता है, जबकि साईं की पूजा सनातनी पद्धति से होता है। आप इस पर क्या कहना चाहेंगे? जवाब में dhirendra shastri ने कहा, हमारे धर्म के शंकराचार्य ने saibaba को देवताओं का स्थान नहीं दिया है। शंकराचार्य की बात मानना हर सनातनी का धर्म है, क्योंकि वह हमारे धर्म के प्रधानमंत्री हैं। कोई भी संत चाहे हमारे धर्म के हो या फिर कोई और हो, वे संत, युग पुरुष और कल्प पुरुष हो सकते हैं, लेकिन भगवान नहीं। उन्होंने कहा कि saibaba संत हो सकते हैं, फकीर हो सकते हैं, मगर भगवान नहीं हो सकते हैं। उन्होंने यह भी कहा कि यह बोलना विवाद का विषय होगा, लेकिन यह बोलना भी जरूरी है कि गीदड़ की खाल पहन लेने से कोई शेर नहीं हो जाता। फिर क्या, इस बयान के बाद उनके खिलाफ लोगों ने बातें बनानी शुरू कर दी। यही नहीं, saibaba को लेकर दिए गए बयान पर हंगामा हो गया। इस मुद्दे पर महाराष्ट्र की सियासत भी गर्मा गई। अब शिवसेना के नेता राहुल कनल ने पुलिस को एक पत्र लिखा है, जिसमें bageshwar dham के पीठाधीश्वर dhirendra shastri के खिलाफ एफ I R दर्ज करने की मांग की गई है। पुलिस के मुताबिक dhirendra shastri के खिलाफ दी गई शिकायत में धार्मिक भावनाएं आहत करने के आरोप में एफ I R दर्ज करने की मांग की गई है। उनके खिलाफ मुंबई की बांद्रा पुलिस थाने की शिकायत की गई। dhirendra shastri के इस बयान के बाद कई मंत्री नेता ने नाराजगी जाहिर की। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के करीबी माने जाने वाले और कैबिनेट मंत्री राधा कृष्ण विखे ने पाटिल ने भी dhirendra shastri के बयान पर कड़ी आपत्ति जताई है। उन्होंने कहा कि उन्हें बाबा पर सवाल उठाने का क्या अधिकार है। अगर उन्हें किसी खास धर्म या संगठन के लिए कैंपेन करना है तो वो अपनी चार दीवारी में रहकर ये काम करें, लेकिन उनका ऐसे गैर जिम्मेदाराना बयान सांप्रदायिक हिंसा को जन्म दे सकते हैं। एन सी पी नेता जितेंद्र आव्हाड ने भी bageshwar dham के पीठाधीश्वर को निशाने पर लिया और कहा कि महाराष्ट्र में हर किसी को महापुरुषों का अपमान करने दिया जा रहा है, जिसे जो बोलना है वह बोल रहा है।